Hello everyone, Rakesh Yadav 7300 plus book की सीरीज में Percentage Chapter का ये तीसरा पार्ट है। बाकी के दो पार्ट जो है आप Playlist में जा करके वहाँ पर देख सकते हैं। तो आइए देखते हैं इसमें कौन कौन से important question हैं। 54 नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि सी की आय जो है बी से 20% अधिक है और कह रहा है बी की जो आय है वो ए से 25% अधिक है। तो कह रहा है कि सी की आय ए से कितने प्रतिशत अधिक है आपको फाइंड करना है, ठीक है। तो देखिए ए, बी और सी क्या कह रहा है सबसे पहले कि सी की आय जो है बी से 20% अधिक है और लास्ट स्टेटमेंट में कह रहा है कि बी की जो आय है वो ए से 25% अधिक है। अगर ए की जो आय है मैं 100 मान लेता हूँ तो सेकेंड स्टेटमेंट से देखिए बी की आय जो है कितनी अधिक है, बी से 25% अधिक है, तो ये हो जाएगा 125 बी की जो आय है। अब पहले स्टेटमेंट में क्या कह रहा है कि सी की जो आय है वो बी से 20% अधिक है। देखिए सी की जो आय है वो बी से 20% अधिक है, तो बी का जो है आप देखिए 10% कितना होगा, 10% के लिए निकालने के लिए देखिए 125.0 इसको लिख सकते हैं। देखिए 10% निकालने के लिए क्या होता है, पॉइंट एक अंक लेफ्ट खिसक जाता है, ठीक है। तो ये हो जाएगी इसकी 10% की वैल्यू हो जाएगी 12.5, ठीक। 12.5 अगर 10% की वैल्यू हो गई तो दो बीस परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 25 हो जाएगी। दो का मल्टीप्लिकेशन कर देंगे तो आप 25 हो जाएगा। तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा, ये आप जो है अपने माइंड में ये कैलकुलेशन करिएगा, ठीक। तो 125 का अगर बी की वैल्यू दिया हुआ 125, तो कह रहा है 20% अगर अधिक इसका करना हो तो 25 और इसमें जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा 150, ठीक है। ये स्टेप आपको तुरंत करना है, ये सब तो मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ। तो ए का जो आय अगर 100 है, बी का 125 है और सी का 150 है, कह रहा है कि सी की आय जो है ए से कितने प्रतिशत अधिक है, तो सी की आय 150 है, ए की आय 100 है, तो कितना परसेंट अधिक है, आप देखिए कितना परसेंट अधिक है, वो है 50% अधिक है। आपको दिख रहा है 100 से 150 हो गया, तो ए का जो है वो 50% अधिक कर देंगे तो ये 150 हो जाएगा, ठीक। तो सही जवाब हो जाएगा आपका बी, बी यहाँ पे सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन 55 नंबर को देखिए क्या कह रहा है कि यदि ए बी से 40% अधिक है और बी जो है सी से 20% कम है तो ए और सी का अनुपात क्या होगा। सेम 54 की तरह जैसे क्वेश्चन था, 55 वही सेम उसी तरह है। देखिए क्या कह रहा है कि ए बी और सी, सबसे पहले स्टेटमेंट में कह रहा है कि ए जो है बी से 40% अधिक है, लेकिन सेकंड में देखिए कह रहा है बी सी से जो है 20% कम है। हम सी से स्टार्ट करते हैं इसमें कि देखिए सबसे लास्ट स्टेटमेंट में जो सबसे लास्ट जिसकी वैल्यू दी होगी, जो ये वेरी नहीं करेगा उसी को हम जो है कंसीडर करेंगे तभी हो पाएगा क्वेश्चन आसानी से। सी को अगर जो हम 100 कंसीडर, कंसीडर कर लेते हैं, ठीक, तो कह रहा है बी जो है सी से 20% कम है, तो बी अगर 20% इसका कम करेंगे 100 का तो वो कितना हो जाएगा, ये 80 हो गया, ठीक। अब 80 हो गया, पता चल गया बी का। अब कह रहा है पहले स्टेटमेंट से ए जो है बी से 40% अधिक है, बी से 40% अगर अधिक हमको, हमको करना है तो बी का जो 10% की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वो 8 हो जाएगी, क्योंकि मैंने कहा था पॉइंट यहाँ पर रहेगा तो 10% वैल्यू निकालने के लिए पॉइंट यहाँ पे लेफ्ट साइड में चला जाएगा। तो 10% की वैल्यू 8 हो गई, तो 40% की वैल्यू निकालने के लिए 4 से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो वो हो जाएगा 32।
मतलब जो है अस्सी का चालीस परसेंट वो हो जाएगा थर्टी टू। कह रहा है कि चालीस प्रतिशत अधिक है तो हम क्या करेंगे, अस्सी में बत्तीस जोड़ देंगे तो वो ए की वैल्यू निकल जाएगी। तो कितना हो जाएगा यहाँ पे एक सौ बारह, ठीक। तीनों की वैल्यू हमें पता चल गई। कह रहा है ए और सी का रेशियो बताइए, तो ए का वैल्यू है एक सौ बारह, सी का है एक सौ, ठीक है, तो दोनों का रेशियो क्या हो जाएगा एक सौ बारह अनुपात हंड्रेड, ठीक है। तो चार से डिवाइड कर देंगे तो आपका आ जाएगा ट्वेंटी एट अनुपात पच्चीस। तो ये हो गया आपका आंसर ए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी सेम चौवन क्वेश्चन नंबर की तरह था, ठीक है। फिफ्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन ये भी देखिए बहुत आसान क्वेश्चन है। कह रहा है कि एक विद्यालय में सत्तर प्रतिशत विद्यार्थी लड़कियां हैं। कह रहा है कि लड़कों की संख्या पाँच सौ दस है, तो स्कूल में कुल कितने विद्यार्थी हैं ये आपको ज्ञात करना है। तो सत्तर प्रतिशत की जो वैल्यू है, ठीक है, वो लड़कियां हैं, तो लड़के कितने बचेंगे, तीस प्रतिशत जो है वो स्टूडेंट अर्थात छात्र जो होंगे, लड़के होंगे टोटल वो होंगे, ठीक। तो थर्टी परसेंट जो है लड़कों की संख्या, सॉरी, और ये लड़कियों की संख्या सत्तर परसेंट है, थर्टी परसेंट का वैल्यू दिया हुआ है पाँच सौ दस, ठीक। तो हंड्रेड परसेंट टोटल छात्रों की संख्या आपको ज्ञात करनी है। देखिए तो टोटल छात्र कितने होंगे, हंड्रेड परसेंट, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पाँच सौ दस अपॉन ये तीस हो गया, जो एक परसेंट की वैल्यू बताएगा, और इसमें हंड्रेड के मल्टीप्लाई कर देंगे तो टोटल संख्या जो है कुल छात्रों की संख्या आपको पता चल जाएगी। तो जीरो से जीरो कट गया, तीन से हो जाएगा एक सौ सत्तर बार में, तो ये जीरो इसमें मल्टीप्लाई बढ़ जाएगा तो सत्रह सौ जो है टोटल स्टूडेंट की संख्या होगी। तो बी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा सत्रह सौ। नेक्स्ट देखिए फिफ्टी सेवन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यदि विद्यालय में साठ प्रतिशत जो है छात्र लड़के हैं तथा लड़कियों की संख्या नौ सौ बहत्तर दिया हुआ है तो, तो विद्यालय में जो है कितने लड़के हैं। सेम इससे पहले जो क्वेश्चन मैंने कराया है उसी तरह से सेम जो है फिफ्टी सेवन नंबर का क्वेश्चन भी है। यहाँ पे देखिए क्या है, कह रहा है कि साठ प्रतिशत जो है लड़के हैं, ठीक है, बॉयज़, ठीक, और तो बचे कितनी लड़कियां बचेंगी, तो विद्यालय में अगर हंड्रेड परसेंट जनसंख्या होगी टोटल स्टूडेंट की तो चालीस प्रतिशत जो है वो गर्ल्स की संख्या होगी, ठीक। अब लेकिन गर्ल्स का मान दिया हुआ है नौ सौ बहत्तर, ठीक है, तो चालीस परसेंट की वैल्यू नौ सौ बहत्तर हो गई। तो पूछा है टोटल कितने विद्यालय में कितने लड़के हैं, ठीक है, दे हाउ मेनी बॉयज़, ठीक है, तो बॉयज़ की संख्या बतानी है, तो बॉयज़ की संख्या साठ परसेंट है। देखिए टोटल अगर स्टूडेंट की संख्या पूछता है तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकालते हैं, लेकिन हमें निकालना क्या है, सिर्फ साठ परसेंट की वैल्यू निकालना है, सिर्फ बॉयज़ की संख्या पूछा है, तो चालीस परसेंट की वैल्यू नौ सौ बहत्तर है, तो साठ परसेंट की वैल्यू निकालने के लिए क्या हो जाएगा, साठ परसेंट की अगर वैल्यू निकालनी होगी तो नौ सौ बहत्तर में चालीस से डिवाइड कर देंगे, जो एक परसेंट की वैल्यू बताएगा, और साठ का मल्टीप्लाई कर देंगे तो साठ परसेंट की वैल्यू यहाँ से निकल जाएगी, ठीक है। तो ये आप जो है इसको जब सॉल्व कर लेंगे, चार से कट जाएगा, चार दूना आठ, चार चौका सोलह, चार तीन बारह, ठीक है। तो छः से इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका आ जाएगा छः त्रिक अट्ठारह, वन फोर फाइव एट, ठीक है। चौदह सौ अंठावन इसका सही जवाब हो जाएगा बी। तो सेम क्वेश्चन पिछले की तरह था, इसको बताने की ज़रूरत नहीं थी, आप इसको कर ले जाते।
58 नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, किसी संख्या के 60 प्रतिशत में से 60 घटाने पर परिणाम 60 आता है तो संख्या क्या है। ये मैंने पहले वीडियो में ऐसे क्वेश्चन मैंने कराया हुआ है, फिर से मैं बता देता हूँ। किसी संख्या के 60 परसेंट में से, देखिए 60 प्रतिशत को हम जो है भिन्न में क्या लिख सकते हैं, तो 60 प्रतिशत को साठ बटे सौ करके आप कर सकते हैं तीन बटे पाँच लिख सकते हैं। ये तीन बटे पाँच आप जो जितना जल्दी फास्ट कैलकुलेशन कर लेंगे या साठ परसेंट को ये याद हो जाता है, जितनी बार आप प्रैक्टिस करेंगे तो साठ परसेंट को तीन बटे पाँच लिख सकते हैं, ठीक है। अब इसके साथ एक मल्टीप्लाइंग फैक्टर एक्स को हम कंसीडर कर लेते हैं। तो अगर वो संख्या मान लीजिए पाँच एक्स है तो उसका साठ परसेंट की वैल्यू होगी तीन एक्स। अब यहाँ पे पता चल गया आपको, क्या है कि किसी संख्या के साठ प्रतिशत में से पचास साठ घटाने पर, तो अगर वो संख्या पाँच एक्स है और उसका साठ प्रतिशत तीन एक्स है तो कह रहा है कि उसके साठ प्रतिशत में साठ घटाया जाए, ठीक है, तो संख्या साठ आता है, ठीक। अब यहाँ पे जो हम क्या करेंगे, एक्स की वैल्यू निकल जाएगी, तो थ्री एक्स बराबर हो जाएगा वन ट्वेंटी, ठीक, एक्स बराबर हो जाएगा फोर्टी। अब एक्स की वैल्यू मल्टीप्लाइंग फैक्टर जो चालीस निकल के आया आपका, कह रहा है कि संख्या क्या है, तो संख्या जो है हमने माना है पाँच एक्स, तो संख्या यहाँ पे एक्स की वैल्यू रखेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच गुणे चालीस हो जाएगा आपका दो सौ। तो डी यहाँ पे वो संख्या हो जाएगी, तो सही जवाब इसका डी है। Same as it is fifty nine number question देखिए क्या कह रहा है कि किसी संख्या के पचहत्तर प्रतिशत में पचहत्तर जोड़ा जाता है तो परिणाम वही संख्या आती है, ठीक, तो संख्या ज्ञात करना है। यहाँ पे ध्यान देखिए परिणाम वही संख्या आती है, तो यहाँ पे बराबर में क्या लिखना है, या आप जो है खुद इसको जो है सॉल्व करिएगा। सेम एज it is अंठावन नंबर क्वेश्चन की तरह ही है, लेकिन थोड़ा सा इसमें चेंज है, लेकिन फिफ्टी नाइन की तरह मैंने पिछले पार्ट में एक क्वेश्चन कराया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखते हैं। नेक्स्ट देखिए सिक्सटी नंबर क्वेश्चन, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको आप जो है खुद से एक बार सॉल्व करिए पॉज करके वीडियो को, ठीक है। तो इसको हम सॉल्व करते हैं। देखिए क्या कह रहा है कि दो संख्याओं का अंतर जो है बड़ी संख्या का बीस प्रतिशत है, यदि छोटी संख्या का मान बीस है तो बड़ी संख्या ज्ञात करना है, आपको बताना है। सबसे पहले आप जानिए बीस प्रतिशत को भिन्न में बदलेंगे तो कितना हो जाएगा, एक बटे पाँच, ठीक है। कैसे आता है ये मैं बता चुका हूँ। तो एक बटे पाँच आ गया। कह रहा है कि दो संख्याओं का अंतर जो है बड़ी संख्या का बीस प्रतिशत है। अगर इसका मल्टीप्लाइंग फैक्टर एक्स ले लेता हूँ ऊपर नीचे, ठीक है, तो अगर मैं संख्या मान लेता हूँ बड़ी संख्या पाँच एक्स है, ठीक, तो उसका बीस प्रतिशत की वैल्यू कितनी होगी, वन एक्स होगी, ठीक है, ये बीस प्रतिशत की वैल्यू है। अब देखिए बड़ी संख्या का बीस प्रतिशत, बड़ी संख्या अगर पाँच एक्स है तो इसका बीस प्रतिशत की वैल्यू है एक्स। कह रहा है कि यदि छोटी संख्या बीस है तो बड़ी संख्या ज्ञात करना है। अब छोटी संख्या बीस है, पहले स्टेटमेंट के अनुसार देखिए हम सॉल्व करें क्वेश्चन को। कह रहा है कि दो संख्याओं का अंतर बड़ी संख्या का बीस परसेंट है। बड़ी संख्या हमें पता चल गई है बीस एक्स, छोटी संख्या दिया हुआ है बीस। अगर हम दोनों को घटाते हैं, मतलब पाँच एक्स में से क्या करते हैं हम बीस को घटाते हैं, ठीक है, तो हमें क्या मिलता है, बड़ी संख्या का जो है बीस प्रतिशत जो वैल्यू है वही हमें प्राप्त होता है। तो बीस परसेंट की वैल्यू एक्स है, तो five x minus twenty is equal to x हो जाएगा। ये हमारा स्टेटमेंट हो गया और यहाँ से हम एक्स निकाल सकते हैं। पाँच एक्स में से एक्स इधर चला जाएगा तो फोर एक्स हो गया बराबर ट्वेंटी बीस आ गया, एक्स बराबर हो गया आपका पाँच, ठीक। तो एक्स की वैल्यू मल्टीप्लाइंग फैक्टर हमें पाँच पता चल गया, तो बड़ी संख्या है हमारी पाँच एक्स, तो हम पाँच एक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं। पाँच एक्स की वैल्यू हो जाएगी पाँच गुणे पाँच बराबर पच्चीस। तो यहाँ पे आंसर आपका आ जाएगा ए, ठीक है, पच्चीस। नेक्स्ट देखिए सिक्सटी टू नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। कह रहा है कि दो संख्याएँ जो हैं तीसरी संख्या की क्रमशः बीस प्रतिशत तथा पचास प्रतिशत है, तो पहली संख्या जो है दूसरी संख्या का कितना प्रतिशत है ये आपको बताना है। तो एक तीसरी संख्या है, मान लेते हैं हम उसको सौ, ठीक है। कह रहा है कि अब पहली संख्या जो है वो इसका बीस प्रतिशत है, ठीक है। कह रहा है दो संख्याएँ तीसरी संख्या की क्रमशः बीस प्रतिशत तथा पचास प्रतिशत है, तो बीस परसेंट सौ का जो कितना हो जाएगा वो बीस हो जाएगा, ठीक। कह रहा है अब बीस परसेंट पता चल गया, ये पहली संख्या हो गई। दूसरी संख्या हमारी क्या होगी, वो कह रहा है कि पचास प्रतिशत है, सेकंड संख्या जो है वो वो क्या हो जाएगी आपकी पचास परसेंट, वो वैल्यू हो जाएगी पचास। अब कह रहा है कि पहली जो संख्या है वो दूसरी संख्या का कितना प्रतिशत है, तो बीस जो है पचास का कितना प्रतिशत है आप यहाँ से निकाल सकते हैं, बीस बटा पचास करके गुणे हंड्रेड कर देंगे तो कितना हो जाएगा आपका चालीस प्रतिशत। तो ये तो काफ़ी आसान था क्वेश्चन था, ठीक है। तो डी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। देखिए 63 नंबर क्वेश्चन जो है 62 नंबर क्वेश्चन की तरह सेम एज इट इज़ है, तो इसको खुद से सॉल्व करिएगा, ये क्वेश्चन सेम 62 नंबर की तरह है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखते हैं। नेक्स्ट देखिए 68 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यदि ए की आय का 60 प्रतिशत जो है बी की आय के 75 प्रतिशत के बराबर है, तो बी की जो आय है वो ए की आय के एक्स परसेंट के बराबर है, तो एक्स का मान आपको ज्ञात करना है, ठीक है। तो देखिए कह रहा है कि ए का 60 परसेंट वो बी के पचहत्तर प्रतिशत के बराबर है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से ए और बी में जो है रेशियो हम पता कर सकते हैं, Percentage से Percentage कट गया, पंद्रह चौका साठ, ये पचहत्तर हो गया, ठीक। हो गया four A is equal to five B, A बराबर ए अपॉन बी यहाँ पे लिख दीजिए, एक स्टेप और बढ़ा देते हैं, पाँच बटे चार हो जाएगा। तो ए का मान आ गया पाँच, बी का मान चार, तो ए की वैल्यू हो गई पाँच और बी की वैल्यू चार। अब देखिए कह रहा है कि जो है ए की जो आय है वो एक्स परसेंट के बराबर है, सॉरी बी की जो आय है वो ए की आय के एक्स परसेंट कितने परसेंट के बराबर है, तो बी की आय जो है चार है, वो ए के कितने परसेंट के बराबर है, तो चार बटे पाँच गुणे हंड्रेड हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका अस्सी प्रतिशत, तो अस्सी परसेंट के बराबर हो गया। तो ये क्वेश्चन काफ़ी आसान था, सी जो है इसका सही जवाब है। सिक्सटी नाइन नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि दो संख्याएँ जो है दो और तीन के अनुपात में है, यदि छोटी संख्या के बीस परसेंट में बीस जोड़ा जाता है तो प्राप्त संख्या जो है बड़ी संख्या के दस परसेंट से पच्चीस अधिक है, तो छोटी संख्या हमें ज्ञात करना है। देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी पड़ेगा, ठीक है। तो दो अनुपाते तीन जो है दिया हुआ है दोनों संख्याओं का अनुपात, तो अगर अनुपात में दिया है तो इसके साथ कोई ना कोई मल्टीप्लाइंग फैक्टर होगा, तो एक्स हम कंसीडर कर लेते हैं, तो छोटी संख्या हो जाएगी दो एक्स और बड़ी संख्या हो जाएगी तीन एक्स। कह रहा है कि छोटी संख्या के बीस परसेंट में बीस जोड़ा जाता है, अगर दो परसेंट के दो एक्स के बीस परसेंट, बीस परसेंट तो क्या लिख सकते हैं एक बटे पाँच, ठीक। तो एक बटे पाँच बीस परसेंट के वैल्यू के साथ अगर हम क्या करते हैं बीस जोड़ते हैं तो ठीक है, तो बीस इसमें जोड़ दिया जाए तो वो बराबर किसके है, जो प्राप्त संख्या ये हमें प्राप्त हो रहा है वो बराबर होगी बड़ी संख्या के दस प्रतिशत से पच्चीस अधिक है। तो बड़ी संख्या है तीन एक्स, इसके दस प्रतिशत को हम लिख सकते हैं एक बटे दस उससे पच्चीस अधिक है, इसके बराबर हो गया। हमें एक क्वेश्चन मिल गया, यहाँ से एक्स हम फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा टू एक्स अपन फाइव, ये ट्वेंटी इधर चलाया जाएगा, थ्री एक्स को मैं इधर ले लेता हूँ तो minus three x upon ten is equal to five हो गया। यहाँ पे हम हो सक यहाँ पे एलसीएम ले लेंगे, दस हो जाएगा, तो four x minus three x बराबर फाइव, ठीक। तो x upon ten is equal to five, x बराबर हो गया फिफ्टी, एक्स का मान आ गया पचास, मल्टीप्लाइंग फैक्टर जो है पचास आ गया। तो दो और तीन के अनुपात में है तो छोटी संख्या हमने दो एक्स लिया है, बड़ी संख्या तीन एक्स होगा, तो दो एक्स का मान कितना निकल के आ जाएगा, दो गुणे पचास, तो हो गया आपका सौ, तो सौ इसका आंसर हो जाएगा। तो ए यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगर बड़ी संख्या पूछता तो तीन एक्स की वैल्यू निकाल लेते, तीन एक्स की वैल्यू हो जाती वन फिफ्टी, ठीक है। तो उसका सही जवाब वन फिफ्टी होता है, लेकिन छोटी संख्या पूछा है तो हमारा आंसर जो है ए होगा।